हेलो हाई अरियों स्टॉप डिपन में आप लोग स्वागत है तो आज हम लोग बात करने वाले है आई-ई-एक सेयर्स के बारे में इंपटर से पहले इंफॉर्टन चीज गाया है जिनके लिए चैनल लेया है चुराँ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे एंफार्ट बे जो इन फिर जाल अवर तो जाल अवर तो यहां पे बात कर लिए तो आलोवर हमें एक बस-प्र बैस नहीं को मिल रहा है यहां पर थे-खनी तो यहां पर गिरावर जेस तरीक से बढनी थी माथ में बतारे और श्रुग चैनल था जो वह बात करे तो उससे भी जादा अब बात करें तो target अभी फिर से 160 तक की target hit करने का chances बना रही है बट 160 से पहले 140 को भी break करते वे दिखेंगी जल्दी ही आपको market में जल्दी ही 140 फिर उसके बार आराम से आपको 155 तक करेंगी है यह hit करने का target का position create कर रही है अभी के time में बात करें holdings के side to holdings basis पे अच्छी holdings बनते हुए दिखेंगी 56.17 अच्छा खासा holdings है अपकोस आप लोग पैसा लगा सकते हैं और यहां पे profit gain करने का पूरा पूरा chances बन रहा है देख सकते हैं बहुत ही प्यारी तरीकी से upper trend को follow करते हुए market में दिख रही है और all over अगर बात करें तो यहां पर आपको इस एडिया में एक अच्छा resistance बन जाता है 3135 के range में बहुत ही strong resistance बनती है आपको इस चीज़ को लेके बहुत ही ज़्यादा केरफुल रहना है अगर आप market में trade करना सोच रहे तो अगर के और बात करें तो 140 का भी एडिया जो जा रहा है वहां पर भी मतलब यहां से आपको एक अच्छा resistance एडिया मिल रहा है तो जिसके चलते हैं आपको बहुत ही ज़्यादा केरफुल रहना है अब all over चीज़ की बात करते हैं यहां पर एक और चीज़ में आपको इनफॉर्म करना चाहूंगा आपको अच्छी है न्यूसे के चलते हैं यह डाउन आते वे दिखी जो monopoly थी इसके monopoly खतम हो गई मतलब खतम नहीं हुई मतलब थोड़ी सी कम हो गई market को लेके तो जिसके चल यहां पर यह गिरावट देखने को आपको मिला बट all over बात करें monopoly खतम हो जाने से क्या होता है market में तो of course revenue पर एफेक्ट दिखता है मतलब अगर railway competition में जुसरी कोई company आजा है तो of course वहाँ पर competition level बढ़ जाती है बट all over बात करें अगर focus करें तो एक चीज फाइदा क्या होते हुए दिखता है कि जो इसकी brand value है brand value बहुत ही जादा major role play करती है जैसे अभी के टाइम में हम बात को है Infosys, TCS, Wipro यह सारी company बहुत ही उंदा company बहुत ही next level की company है बट कोई और भी market में अगर company आ जाती है तो of course इनको effect होते हुए दिखी कि revenue कम हो सकते ही कहीं ना कहीं पे इंडियन सेक्टर ऐसे भी IT के मामले में बहुत जादा डेवपता है but all over अगर थोड़ी सी revenue कम हो जाएगी but यहां पर उनको अपना brand value भी पता चल जाएगा कि इनका brand value कितना उसके बाद भी अगर यह market में अपना पकड बना लेती है तो आप लोग इस पे बहुत ही जादा मतब अटल रह सकते हैं मतब बहुत ही जादा decision decision रख सकते हैं बहुत ही अच्छा decision रख सकते हैं नई one of the best stock है अभी के time में ऐसा आपको मिल सकते है अगर अग पूरी fundamental वीडियो चाहिए तो कमेंट करके बताना अफकॉस मैं वीडियो बना दूगा और कुछ भी डाव तो कमेंट करके पूछ लीजेगा थैंक्यू है नाइस दे गाई वीडियो पसंद है तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइक करना मत बूलिएगा